हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। मैं राजेश Myur Photobook Jaipur से, और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि हमारे पास जो मशीन लगी हुई है वो है HP INDIGO 15000। तो राजस्थान में लगने वाली पहली मशीन HP INDIGO 15000 यहाँ हमारे Myur Photobook Jaipur के अंदर लगी हुई है। इससे आप एक बार प्रिंट की क्वालिटी चेक करवा के देखो कि कैसा ये एल्बम प्रिंटिंग करती है। मैं आपको एक डेमो एल्बम दिखाना चाहूँगा अपनी मशीन का। ये 1440 का एल्बम है मेरे पास। इसकी बात करूँ, ये फ्रंट कवर है जिसको हम बोलते हैं, ये फ्रंट और बैक कवर है जिसको हम बोलते हैं प्लेन कवर। और इसकी मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इसमें कैसे प्रिंट होता है। ये हम जो अस्तर यूज़ करते हैं वो भी एक मतलब मोटी शीट का होता है जो 300 जीएसएम की होती है। तो इसमें हम चलते हैं पहले पेपर पे, तो ये आता है अपना मेटेलिक एम्बोज। इसके इसमें एम्बोज मशीन से यूवी प्रिंट होता है, जिससे जिसको बोलते हैं फॉइलिंग वगैरह आ जाती है इससे, और ये आभूषणों पर किया जाता है। इससे एल्बम के फर्स्ट पेज करवाने से बहुत अच्छा लगता है, आपके कस्टमर भी बहुत ज़्यादा मतलब संतुष्ट हो गए इस पेपर से। और वो आप पे तय करता है कि आपको कस्टमर ने क्या रेट दी है, क्या कैसे मतलब कितने क्या किया है। तो दूसरा पेज मैं दिखाता हूँ डेमो का, तो इसमें है नॉर्मल एम्बोज, इससे थोड़ा सा डिफरेंस सा अंतर है, वैसे तो सेम ही है, लेकिन इसमें इसमें ये डुप्लेक्स पेपर यूज़ नहीं होता, उसमें डुप्लेक्स पेपर यूज़ किया जाता है जिससे उसकी चमक बहुत शानदार आ जाती है। और ये है ट्रांसपेरेंटी, जिसको बोलते हैं ट्रांसपेरेंस टीपी बोलते हैं, जिसको आर पार दिखने वाला पेपर है। ये बहुत शानदार है, इसमें ना कोई डस्ट वगैरह कुछ भी है। और ये फर्स्ट पेज होता है। और यहाँ से हम पेपर के अलग अलग डिफरेंट पेपर की बात करूँ तो पेपर स्टार्ट हो जाते हैं अपने प्रीमियम ग्लोस, हम हमारी भाषा में बोलते हैं इसको प्रीमियम ग्लोस, हाई ग्लोस, कुछ भी बोलते हैं, रेगुलर ग्लोस, जो भी अपनी अपनी भाषा में बोलते हैं। इसका ये शान, इस मशीन का HP INDIGO 15000 ही प्रिंट है जो रेगुलर चलने वाला होता है, जो कस्टमरों को ज़्यादातर यही चलता है, ना कॉस्टली होता है ना कुछ और। और ना ये इस इस मशीन से प्रिंटिंग करवाने के बाद इस 20 मिनट आप रखोगे तो इसमें अंदर ये ये जो है, ये जो कलर आ रहा है वो सेम नहीं आएगा, उसके अंदर वो प्रिंटिंग की जो क्वालिटी है वो भी चेंज होती है। इस एल्बम को आप कहीं भी रख सकते हो, ये हमारे हमारे ये 12 साल की गारंटी है कि इसमें कोई कलर का फॉल्ट नहीं आता है। चलिए दोस्तों आगे चलता हूँ मैं दूसरे पेपर पे। ये होता है अल्ट्रा ग्लोस, जिसको हम बोलते हैं, बड़ा थोड़ा सा इस पेपर में और इस पेपर में जीएसएम का फ़र्क है, जिसको बोलते हैं ग्राम का फ़र्क है, और कुछ फ़र्क नहीं है। उसकी क्वालिटी में थोड़ा सा अंतर आ जाता है और मोटा पेपर बोलते हैं इसको। और ये अपना है नॉन टेरेबल पेपर, एनटीआर जिसको बोलते हैं, जो ना फटने वाला। ये प्लास्टिक की सीट होती है जो फटती नहीं है कहीं भी, कैसे भी कर लो, कुछ भी कर लो, ये किसी भी कर, हालत में फटती नहीं है। और उसमें ना कुछ स्क्रैच आते हैं, बिल्कुल एकदम शानदार आता है। इस पर ग्लोस लेमिनेशन होता है, मैट भी लेमिनेशन होता है और वेलवेट भी होता है। आप जो करवाना चाहो उसे। मेरे को तो यही सबसे ज़्यादा पसंद है कि ये एनटीआर भी है। और अपने भारत में पूरे ऑल इंडिया की बात करूँ तो भारत के अंदर है, मतलब यही पेपर चलता है, एनटीआर वाला ही पेपर है जो मुका मतलब चलता रहता है अपने राजस्थान के अंदर भी और भारत के अंदर भी। और ये इसकी मोटी सीट है, ये 170 जीएसएम पे है और ये 200 जीएसएम पे काम अपना है एनटीआर प्राइम की जो सीट है वो। और यहाँ से शुरू हो जाता है अपना प्रीमियम सिल्क मैट। ये ग्लोसी पेपर पे मैट लेमिनेशन हुआ हुआ है, इसकी फिनिशिंग बहुत शानदार होती है। ऐसे हाथ लगाएंगे तो पता चलता है इसका कि भी इसकी फिनिशिंग कैसी है। और ये है एनटीआर पे सिल्की मैट होता है, ये नॉन टेरेबल ग्लोसी है जिस जो कभी फटता नहीं है। और इसी पे इस पे मैट का लेमिनेशन हुआ है। और आगे चलते हैं, इसमें बड़ी सीट वाला है। अपने पास अलग अलग पेपर मैं आपको बताने वाला हूँ आज कौन से कौन से पेपर है जो मैं यूज़ कर रहा हूँ और इस मशीन में कौन से कौन से पेपर यूज़ किए जाते हैं, कौन से कौन से काम किया जाता है, वो सब मैं आज जानकारी देने वाला हूँ आप इस वीडियो के माध्यम से आपको। और ये है ड्यूल मेटेलिक जो गोल्ड कलर का होता है, जिसको हम गोल्ड मेटेलिक भी बोलते हैं। और ये एनटीआर है, ना कि रेगुलर है। ये एनटीआर पे बना हुआ ड्यूल मेटेलिक सीट है। और ये है गोल्ड मेटेलिक। इसका कलर देखो, इसकी इसमें चमक देखो, बहुत शानदार, मतलब ये लगता है कि आपकी पार्टी कैसी है, बहुत मतलब बहुत बेस्ट लगता है ये प्रिंट। और ये हो गया पर्ल मेटेलिक, इसी मशीन से प्रिंट हुआ है ये एल्बम, देखो इसकी क्वालिटी। और ये होता है वेलवेट लेमिनेशन, बिल्कुल स्मूथली, मतलब इस पर हाथ लगाओगे तो भी पता चलेगा इसकी फिनिशिंग कैसी है, ये कैसा एल्बम है, है ना। यही अपने पास पेपर की क्वालिटियाँ हैं कि कौन सा कौन सा हम पेपर यूज करने वाले हैं, आज मैं वो सब बताने वाला हूँ आपको। और ये लस्टर पेपर है जो खुद अपने आप में ही एक मतलब बहुत बड़ा अच्छा पेपर है, इसकी क्वालिटी बहुत शानदार है। चेक करिए आप दोस्तों, एक बार करवा के देखिए, फिर पता चलेगा कि इस मशीन से कैसे प्रिंट आता है। ये लस्टर पेपर है और ये टेक्सचर पेपर है, इसमें लाइनें बनी होती है अलग अलग, ये दिख रही होगी आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके की लाइनिंग बनी हुई है। और ये दो सौ जी एस एम होता है, बड़ा पेपर होता है। और ये स्कप मैट है। और ये अपना आ गया वापस हाई ग्लोसी का प्रिंट, जिसको बोलते हैं हम प्रीमियम ग्लोसी। और ये अपना आज मेरे जो हम जो पेपर यूज़ करते हैं उसके बारे में मैंने बताया आपको। कैसा लगा दोस्तों बताना कि आपको कौन सा पेपर यूज़ करना है। राजस्थान में जो चलने वाला पेपर है वो यही है कि एनटीआर और ग्लोसी।
जिसको बोल ग्लोसी तो हम लेमिनेशन करते हैं, और जिसको बोलते हैं हाई ग्लोस यानी रेगुलर ग्लोस, जिसको प्रीमियम ग्लोस होता है वो पेपर जो पेपर होता है। और एक होता है नॉन टेरेबल जो कभी फटता नहीं है। दो ही पेपर अपने यूज होते हैं ज़्यादातर, और हम तो इस मशीन से सभी पेपर यूज़ करते हैं। जैसे कस्टमरों की डिमांड होती है कि हमें ये पेपर चाहिए तो हम वो ही यूज़ करते हैं। और इसके अलावा मैं आपको अगले वाले वीडियो में बताऊंगा कि HP INDIGO मशीन से क्या मतलब कैसे प्रिंट किए जाते हैं। मैं मशीन की भी फ़ोटो दिखाऊंगा। वैसे विदाउट मैं दिखाना चाहूँ तो आपको ये मेरे पास एक प्रिंट लगा हुआ है, थोड़ा देखना, इस, इसमें सारे अवेलेबल है। ये मशीन की फ़ोटो है, देख लो दोस्तों इसमें। और यदि दोस्तों आपको एल्बम प्रिंटिंग करवाना है कि अच्छी एल्बम अच्छी एल्बम डिजाइनिंग की हुई है आपकी और अच्छे से आपको कस्टमर को क्वालिटी देनी है, तो एक बार इस स्क्रीन पर जो, जो नंबर दिए हुए हैं उस पर कॉल करना, और लैब में आप चाहो तो विजिट कर सकते हो और इस मशीन को भी देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, हम दिखाने में इच्छुक है। वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।